श्री गनेश के जन्म की गाथा भगतों बड़ी महान है भगतों का कल्यान है करते गजानंद भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा भगतों बड़ी महान है भगतों का कल्यान है करते गजानंद भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा एक बार की बात है भगतों भगवान धोले नात को तप में लीन देखा तो मा गौरा के मन में सनान करने का विचार आ गया उन्होंने अपनी दो सक्षियों जया और विजया को संग में लिया और सनान करने हे तू महलों में आ गई सखियों ने मा गौरा को उपटन लगाया ही था कि जया के मन में विचार आया हे सखी द्वार पर तो कोई पहरेदार है ही नहीं यदि कोई भीतर आ गया तो सर्वनाश हो जाएगा मा गौरा ने मन में विचार किया, शरीर से उप्टन उतारा, उसे मानव आकृती प्रदान की, और प्राण मंत्र फूख कर उसमें प्राण भर दिये, और देखते देखते एक हस उस्ट बालक उनके सनमुक्ता, मा गौरा ने उस बालक को क्या आदेश दिया, आईए सुनाता जाओ जाकर द्वार पे बैठो और पहरा दो लगवाए, इतना ध्यान रहे बालक के कोई भी तर ना आपाए मैया को प्रणाम किया, और गौर पे आके पधारे हैं, इधर के लाश पे भोले बाबा, गौरा गौरा पुकारे हैं, नंदी ने भोले को बताया नंदी ने भोले को बताया मैय गईस नान है भगतों का कल्यान है करते गौरी पुत्र भगवान है गजानन्द भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा भगतों बड़ी महान है भगतों का कल्यान है करते गजानन्द भगवान है गजानन्द भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा शिव जी को जब ग्यात हुआ कि गौरा स्नान करने है तू महलो को गई है तो वो उनसे मिलने उसी ओर चल दिये द्वार पर बालक बैठा देखा परीचे पूछा तो बालक ने बतलाया कि मैं तो अपनी माता का फुत्र हूँ और उनकी आग्या से गौर पर पहरा देता हूँ भोले नात ने कहा मैं गौरा का स्वामी हूँ और भीतर को जाने लगे तभी बालक ने उन्हें बीच मार्ग में रोक दिया यह देखकर नंदी भिंगी और अनिशिवगणों को अत्यंत क्रोध आया और वो बालक से युद्ध करने लगे परन्तु बालक के अधब्य साहस के आगे वे सारे के सारे हार गए अब शिवशंकर के क्रोध का कोई भी पार नहीं था और क्रोध में जब भोले नाथ आते हैं तो क्या क्या हो जाता है आईए सुनते हैं पीजे नेत्र को खोला शिव ने हात तुशूल उठाया है खीच के बालक पर था मारा उसका शीश उड़ाया है मा गोरा चितकार मचाती भवन से बाहर आई है मेरे लाल को क्यों मारा है तेने लगी दुहाई है पुत्र को मेरे जीवित कर दो पुत्र को मेरे जीवित कर दो वरना स्रिष्ट शमशान है भगतों का कल्यान है करते कजानंद भगवान है गोरी पुत्र भगवान है श्री गनेश के जनम की गाथा भगतों बड़ी महान है भगतों का कल्यान है करते गजानंद भगवान है गजानंद भगवान है श्री गनेश के जनम की गाथा मा गौरा ने जब कटे हुए शीश का बालब देखा तो चंडी रूप धर कर चीतकार करने लगी कि यदि मेरे पुत्र को जीवित नहीं किया तो सारी स्रिष्टी को आज शम्शान बना दूँगी भोले नात ने विश्णुजी से आग रह किया कि जाईए और मार्ग में जो भी पहला प्राणी मिले उसका शीश लेकर आईए विश्णुजी मार्ग में गए तो सबसे पहले एक गज बालक उनके सम्मक पड़ा उनहीं का शीश लेकर श्री विश्णुजी वापस आ गए भोले नात ने मंत्र पड़कर गज का शीश बालक के कटे धड़ से जोड दिया और बालक उन्हें जीवित हो गया चहूं और बालक की जैजेकार होने लगी अब प्रश्ण यह था कि बालक का नाम क्या हो इस पर भोले ने क्या बताया आईए सुनते हैं तुम इन गणों के इश हो बालक सो गणेश कहलाओगे मेरा ये बरदान है तुमको प्रथम तुपूजे जाओगे सबसे पहले पूजा तिहारी सबसे पहले नाम तेरा भगतों के हिरदे में रहेगा ए गणपती तो वास तेरा तुम साब कारी ना तोई तुम साब कारी ना तोई ये मेरा बरदान है भगतों का कल्यान है करते गजानंद भगवान है गौरी पूत्र भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा भगतों बड़ी महान है भगतों का कल्यान है करते गजानंद भगवान है गजानंद भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा भगत जनों कैलाश परवत पर श्री गनेश के जन्म की धूम मच गई नंदी को देखो धोल बजा बजा कर नाच रहा है भिंगी को देखो सोने का थाल पीट रहा है शिवगण, शंक, मंजीरे बजा रहे हैं तीनों लोकों में भगवान गणेश की जैजैकार हो रही है ब्रह्मा जी जब गणेश जी का दर्शन करने आए तो उन्हें वेदों का ज्यान दे दिया ब्रह्मानी में स्वर और पुद्धी का ज्यान दिया विश्णु जी ने सुदर्शन चक्र की शक्ती तो मा लक्ष्मी ने धंधान की बर्शा कर दी सभी देवी देवता अपनी अपनी शक्तियों से बाला गणेश को नवासते जाते उनके दर्शन करते और जयजय कार लगाते जाते आगे आगे क्या लीला होती है भक्तों आईए बतलाता हूं सुर्य ने अपने तेज को भगतों श्री गणेश को सौप दिया अगनी ने ज्वाला में घुने वर्शा पवन देव ने वेग दिया शिब जी के तिर शूल की शक्ती पाल गणेश में आई थी मादुर गा की आठ भुजाओं की शक्ती भी समाई थी हर कोई तुमरी जय बोले हाँ हर कोई तुमरी जय बोले करता तेरा गुणगान है भक्तों का कल्यान है करते गौरी पोत्र भगवान है श्री गनेश भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा भक्तों बड़ी महान है भक्तों का कल्यान है करते गजानंद भगवान है गजानंद भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा मा गौरा की प्रसन्नता को तो जैसे पंखी लग गए थे भक्तों बार बार अपने लाडले गणेश की बलईया लेती और उनकी नजर उतारती चलती भाई कार्तिक भी गणेश को देख देख कर अती प्रसन्न हो रहे थे जिस तरहे पूरे कैलाश परवत पर भगवान श्री गणेश के आगमन पर प्रसन्नता चा गई थी ही उसी तरहे बप्पा मोर्या अपने भक्तों के जीवन में प्रसन्नता भर्षो लास यश वईभव कीर्ती और धन्धान भर देते हैं तो एक बार दोनों हाथ उठा कर मेरे साथ सच्चे हृदे से बोलिये बोलिये गौरी पुत्र देव गजानन गणेश की जिसने गणपत नाम को ध्याया मोदक भोग चड़ाया है आरति चालीसा भी गाई चंदन तिलक लगाया है उन भगतों की भवसागर से आपने नई आतारी है देव गजानन सब भगतों पे देखो सदाओ पुतारी है तीन लोक में देव नहीं है हाँ तीन लोक में देव नहीं है इनसा कोई महान है भगतों का कल्यान है करते गौरी नंद भगवान है श्री गणेश भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा भगतों बड़ी महान है भगतों का कल्यान है करते गजानंद भगवान है गजानंद भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा